हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कमलेश और kanhabakery में करती हूं फिर से आपका स्वागत। आज हम लाए हैं छोटा सा सुंदर सा केक। तो ये हम छोटू सा केक बनाएंगे, 250 ग्राम का केक बनाएंगे। तो ये मेरा पहला केक था जो मैंने 250 ग्राम का बना रही हूँ। तो इसको हमने ऊपर की लेयर कट कर दी, बीच की कर दी, नीचे की कट कर दी। अब इसके अंदर हम डालेंगे शुगर सिरप। तो इसके लिए मैंने प्रीमिक्स यहाँ पर लिया था 60 ग्राम का या 65 ग्राम का आप प्रीमिक्स ले सकते हैं। तो उसको मैंने छोटे से टिफ़िन के अंदर जो लंच बॉक्स होता है उसके अंदर तैयार कर लिया था, क्योंकि हमें केक बिल्कुल छोटू सा चाहिए था। अब हमने क्रीम लगाई, स्ट्रॉबेरी क्रश लगाया, इस तरह से हमने इसको बना लिया। लेकिन ये मुझे केक बहुत ही ज़्यादा छोटू लग रहा था। तो आगे देखते हैं कि हमने इसके अंदर क्या जुगाड़ किया। तो इसको मैंने दूसरी लेयर भी इसके ऊपर रख दूंगी और दूसरी लेयर को हमने जो कट ऊपर वाला किया था ना उसी तरह रखेंगे। इसको मैंने उल्टी साइड से बिल्कुल नहीं रखा, क्योंकि मुझे जो केक था वो राउंड शेप में ही बनाना था, यानी कि जिस तरह से डॉल केक बनाते हैं ना ऊपर वाला, तो उसी तरह से मुझे बनाना था ये। अब इसमें मैंने डाल दिया chocolate सिरप और चोको चिप्स, ये दोनों हम डाल देंगे और हम ऊपर की लेयर भी इसमें रख देंगे। लेकिन फ्रेंड्स ऊपर की लेयर काफ़ी पतली थी, तो मैंने इसमें थोड़े सी, मेरे पास chocolate, उम, स्पंज रखा था, तो उसकी मैंने पतली सी लेयर काट के इसके ऊपर कवर कर दिया, जिससे ये हमारा केक थोड़ा सा ऊंचा सा लगे, क्योंकि ये बहुत छोटू सा केक लग रहा था मुझे। तो देखते हैं अब इसका हाइट किस तरह से होगा, कि जैसे आप सभी लोग जानते हैं कि chocolate का वज़न ज़्यादा होता है, साथ में उसमें डला हुआ जेल। तो देखते हैं आगे क्या इसका वेट बैठता है। तो मैं केक बना रही थी तो मैंने इसको पाइपिंग बैग में भर लिया था क्रीम को, और अच्छे से इसको मैंने कवर कर लिया था। तो मैंने यहाँ पर ये जो केक बनाने का जो स्पैचुला होता है उसी से, सॉरी स्क्रबर होता है, उसी से मैं कर रही हूँ इसको। तो आप चाहें तो इसे जो बच्चों की फ़ाइल होती है या एटीएम कार्ड होता है, किसी से भी आप इसको कट करके बना सकते हैं। तो मेरे को यहाँ पर डिज़ाइन दूसरा बनाना था, लेकिन बना दिया कुछ और ही, लेकिन ये भी काफ़ी अच्छा बना। तो यहाँ पर मैंने 2 चम्मच लिया है chocolate, सॉरी 2 चम्मच यहाँ पर जेल लिया और 50 ग्राम chocolate, और मैंने इसमें 2 चम्मच के करीब इसमें डाल दिया है था chocolate सिरप। और मैंने इसको माइक्रोवेव में 30 सेकंड के लिए किया और उसके बाद मुझे ये chocolate सिरप तैयार हो गया। और मैंने इसको थोड़ा सा, ये मेरा गाढ़ा था तो मैंने इसको, उम, जो हमारा होता है, अ, स्क्रबर, स्क्रबर <laughs> सॉरी, वही लिया मैंने और उसे इसको मैंने फिनिशिंग दे दी। और मैंने यहाँ पर लिया ट्यूबिक, क्यूपिक से मैंने इसको इस तरह से नीचे से ऊपर लाते हुए इस तरह से डिज़ाइन दे दिया। मुझे डिज़ाइन यहाँ कुछ और देना था, लेकिन ये भी अच्छा लग रहा है। अब मैंने इस तरह से बनाने के बाद मैंने बना दिया ऊपर एक फ्लावर स्टार नोजल से, और उसी से हमने नीचे का बॉर्डर को कवर कर दिया। थोड़ा सा गोल्डन स्प्रे स्प्रे छिड़क दिया हमने इसमें, जिसका, जिससे हमारा केक सुंदर लगे। ऊपर से एक चेरी। तो अब इसका हम वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ ये 400 ग्राम के करीब मेरा ये केक तैयार हुआ, बट कोई बात नहीं, देखने में तो छोटू सा लग ही रहा है, तो इतना तो हो जाता है। 250 ग्राम का केक की जगह यहाँ 400 ग्राम का केक बन गया था, लेकिन कोई बात नहीं। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने लगा दिए हैं दो रोल। और कैसा लग रहा है आपको ये मेरा chocolate केक? अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसी तरह से मैं आपके लिए छोटे छोटे प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर केक की recipe लेके आती रहूँगी। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care and enjoy.